हेलो इस्टूडेंट कैसे आप सब एक बार पुना आप सभी का आपके अपने ही चैनल सीव कोचिंग क्लासस पर स्वगत है तो जो आज पेपर हुआ बहुत इक सास्तर का 70 नमबर में उसमें जो 20 नमबर अबजेक्ट्व है उसको आपको क्लियर करना है कि किसके कितने नमबर सही है तो चलिए देखते हैं सभी अबजेक्ट्व को मैंने क्लियर कर लिया है आपको इसको मिलाना है कि आपके कितने नमबर सही है तो सबसे पहले क्वेशन है प्रतेक में से सही विकल्ब चुनकर लिखना है question पहला था विद्धूत दुईद्रूव आगून का मात्रक तो कूलाम मीटर होगा ठीक है तरंग शदिस का ब्यक्त किया जाता है मतलब तरंग शदिस जो होता है उसे किससे तो के बरावर टू पाई अपान लेमडा से ब्यक्त किया जाता है शुद्द जलक के लिए निरपेच्छा बरतनां का मान 1.33 होता है ठीक है प्रमाणुक्रमांग से तातपर क्या है तो नाभिक में उपस्तित प्रोटानों की संक्या से है एन प्रकार के अर्थचालक में पाए जाते हैं तो इलेक्टरान पाए जाते हैं, होल नहीं पाए जाते हैं ये और बाकी इंग्लिश मीडियम के लिए तो वही कोस्चन है दूसरा कोस्चन है रिक्ति स्थानों की पूर्थ कीजिए धारा घनत को SI पद्धत में मात्रक तो एंपियर प्रती मीटर स्क्वेर, ठीक है प्रेरण प्रतिगहात, XL SI मात्रक पद्धत में पताना है, SI पद्धत में पताना है मात्रक तो ओम होता है ठीक है, प्रतिगहात का मात्रक ओम होता है इलेक्ट्रान के विशिष्ट आबेस का ऐसा ही पद्धत में मान कितना होता है तो 1.7 इन्टू 10 तुट पावर 11 कूलाम प्रति किलोग्राम हाइड्रोजन परमाडू की निम्नताम अभस्थाम इलेक्ट्रान की उर्जा त्यारल समलो 6 इलेक्ट्रान बोल्ट होती है इस प्रकार से आपके यह पांच क्लियर हो गया होंगे चले देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है आपका सही जोड़ी मिलाइए इसमें से बताना है तो देखिए चाला के अंदर बिद्धु छेत की तिर्वता होती है सून तो यह पहला नंबर हो गया नाइक्रोम होता है बिद्धु तार बनाये जाता नाइक्रोम का तो सेकेंड हो गया छोटा दंड चुमबक चुमी की दुईद्रूव होता है यह थर्ड हो गया द्रस प्रकास केड़ों के तरंगदैर्थ की कोड की दस घाते मैनस छे चौथा हो गया अलफा कन हीलियम नाभिक होते ही यह अरेंजवल कहते हैं जिसका फार्मूला यह बरावर क्यों भी भी साइन थीटा होता है दूसरा कोश्चन है सहीक तो सूच मिदर्सी के अग्द्रस्था की अवर्धन छमता 06 मतलब 6 और आवर्धन छमता कितनी है नेत्रिका की अवर्धन छमता कितनी है पांच तो कूल आव ब्रत्य होती है बीटा कर्ण पर उपस्तित आवेस का मान कितना होता है बीटा कर्ण निगेटिव होता है अलफा कर धनात्मक होता है इसलिए माइनस 1.6 इंटू 10 पार माइनस 19 धातूं के लिए उर्जा अंत्राल कितना होता है तो जो उर्जा अंत्राल होता है यह होता है ग साहिक है यदि कोई गलती हो जरूर कमेंड वाक्स में कमेंड कर देना हला diabetes कर दो चले ठीक है और जो आपके वीडियो को रोग देता हूँ आप आप लोग स्क्रीन सार्ट ले लें ठीक है जो नए इस्टुडेंट है जो आगे आगामी समय पढ़ने वाले उनके लिए मैं कह रहा हूं तो जरूर तयार करने इस प्रकार को जो की अवस्थक है आगे कोश्चन 9 से 11 तक देखें यह सारे के सारे महात्पून है जैसे जो 11 क्ला इसके बाद कोश्चन नंबर आपके 15 और 16 इसके बाद कोश्चन 17 और 18 यह आपके महात्पून है यह जब मैं पढ़ाया करता था तो हमेशा कहता था कि दिष्ट करण कहने के मतलब पियन संदी डायोड और गेट में कोश्चन डेपनेट आता है हर बार कहता हूं और हर बार स कोश्चन मैंने जो अभी 10 कोश्चन दिया था उसमें से यह दोनों कोश्चन आपके हैं है ना यहां पर मैंने दो 15 कोश्चन टोटल मैंने बताया था पेपर के पहले कल वीडियो अप्लोड किया था एक 5 कोश्चन का और एक 10 कोश्चन का तो उसमें से यह कोश्चन आपके ह लगभा गेंदी दो चार दिन से जो तयारी करते रहोंगे तो उनके कम से कम 30 नमबर तौ 4 दिन में मैंने पढ़ाया 4 दिन में तो उनके 35 नमबर कम से कम क्वर्शन से आ सकते हैं ठीक है टूड़न तो पेपर के टायम पर ज़रूर अच्छे से पढ़ाई किया करें चलते हैं फ